आतंकवादियों के समर्थन में एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी सामने आई है ये कहना है कॉंग्रेस पार्टी के एक लीडर का कि जो लोग एनकाउंटर में मारे जाते हैं उन लोगों को एक एक करोड रपया दिया जाएगा अगर कॉंग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी और उन्होंने ये भी कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी के सत्ता में आने के बाद वो जो हैं जेलों में बंद लोगों को भी छोड़ देंगे आईए सुनिए हम जाते हैं कि अगर यहां कामरेस की सरकार बली तो यहां पर जो खून खराबा करा रही है भारती जन्ता पार्टी उसका अंत होगा और जो लोग इसमें मारे गए हमारे आतंगबाद के नाम पर जेलों में बंध है इन्हें सब के जेलों से छुड़ाया जाएगा अजय को आम इस अदहने आतंग आतंगबादियों को भाष्भा आटनगबादियों को मुआदा मिल सकता है तो कैसमीर में भारे गए दिर्दोष को मुंहिन क्यों fällt उन्हें जेलों से रिया किया जाएगा कांग्रेश की सरकाराई तो मार्नाटी कमिशन यहां पर लागू किया जाएगा जिन लोगों ने यह कत्लोकारण पहुंच को आदेख देकर करा हैं जिर्दोश लोगों को मरवाया हैं वो कितना बड़ा नेता कि उन्हों भास नेता पार कॉंगरसी नेदा शकीर सेयद खान ने ये कहा जम्मू के अंदर अब बात यह आती है कि जब भी कोई पार्टी का नेता इस तरह की बात करता है उससे एक जम्मू कश्मीर जैसे राज्ये में किस तरह का जो है माहूल आगे ही जानते हैं बना होता है और जहां पर एक तरफ आतंकवादियों को निस्तो नाबूत किया जा रहा है उप्रेशन आलाउट के चलते वही पर आतंकवादियों को छोड़ने की और आतंकवादी जो मारे जाते हैं उनको पैसे देने की भी मांग की है कॉंगरसी नेता ने आप लोग देखते रहें जेके मीडिया आशीश कोल किया ना मैंने शोग चलतरावी के साथ जेके मीडिया के लिए